NordVPN जो कि एक काफ़ी पॉपुलर VPN सर्विस है, इसका यूज़ मैंने सबसे पहले किया था 2020 में, आज पाँच साल होने को आ गए हैं उस चीज़ को एंड मैं अभी तक इसका रेगुलरली यूज़ कर रहा हूँ। इनफैक्ट हर साल बेस्ट VPN के वीडियो में NordVPN को इंक्लूड भी किया है। आज हम लोग NordVPN के बारे में डिटेल में बात करेंगे 2025 में कैसा है, इसकी परफॉर्मेंस कैसी है, क्या कुछ चेंज हुआ है पिछले एक साल में, पिछले चार सालों में, पिछले पाँच सालों में, क्या ये अभी भी सिक्योरिटी के लिए अच्छा है, क्या कुछ यहाँ पे ग्लिचेस हुए हैं, क्या इंप्रूव हुआ है, क्या नहीं इंप्रूव हुआ है, gaming के लिए कैसा है, सब कुछ मैं बताऊंगा आज के इस डिटेल्ड वीडियो में। NordVPN कंपनी के बारे में बात करूँ तो ये आता है नॉर्ड सिक्योरिटी के अंदर, जो एस्टैब्लिश हुआ था 2012 में। नॉर्ड सिक्योरिटी के अंदर बहुत सारी और भी कंपनीज आती है, जैसे कि नॉर्ड पास हो गया जो कि एक पासवर्ड मैनेजर है, नॉर्ड लॉकर हो गया जो कि क्लाउड स्टोरेज है, और सैली ई सिम रिसेंटली उसके बारे में भी बात करी है हमने इस चैनल पर। तो ऐसे ही उनके बहुत सारे यहाँ पे प्रोडक्ट्स हैं मेनली सिक्योरिटी से रिलेटेड। और रिसेंटली सर्फशार्क और NordVPN भी मर्ज हो गए थे, लेकिन अभी भी ये दोनों एक सेपरेट प्रोडक्ट्स हैं। इसको आप लोग ऐसा समझो जैसे इंडिया में Hyundai और किया है, वैसे ही सर्फशार्क और NordVPN है। इंटरफेस के बारे में बात करी जाए तो NordVPN का इंटरफेस कुछ इस तरह का है desktop के ऊपर, जो कि यहाँ पे काफ़ी टाइम से अपडेट नहीं हुआ है। और यहाँ पर आपको लेफ्ट हैंड साइड पे कंट्रीज़ मिल जाती है, सर्वर्स मिल जाते हैं जिससे भी आपको कनेक्ट करना है। You can just click here और it will automatically connect you to that server. And बाकी की सेटिंग्स यहाँ नीचे आपको मिल जाती है, किल स्विच और जितनी भी मेन सेटिंग्स है वो मैं अभी आपको आगे बताऊंगा। Android इंटरफेस के बारे में बात करी जाए तो इसको यहाँ पर अपडेट किया गया था। ये इसका नया इंटरफेस है फिलहाल। यहाँ पे जैसे ही आप लोग नीचे जाओगे यहाँ पर आपको सारी कंट्रीज़ मिल जाएगी। ऊपर यहाँ पर आपको मैप की लोकेशंस मिल जाती है। जैसे अगर मुझे इंडिया में चाहिए तो यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा, इंडिया के सर्वर्स आ गए। तो ये नीचे श्रीलंका का भी सर्वर है। I click quick connect and this will automatically connect to the server. उसके बाद I can just select different servers, या जो भी यहाँ पे मेरे रिसेंट कनेक्शन है वो यहाँ पर आ जाएंगे। एंड then basic settings यहाँ पर भी आपको सारी मिल जाएगी जो आपको desktop पे मिलती थी। सो, पहले से यहाँ पे मोबाइल ऐप्स में तो इम्प्रूव हो चुका है इंटरफेस, लेकिन desktop पे अभी भी मेरे हिसाब से इंप्रूवमेंट की रिक्वायरमेंट है। सर्वर्स की बात करें तो यहाँ पे 7000 सर्वर्स अब NordVPN के पास आ चुके हैं अराउंड 118 कंट्रीज़ में। पहले ये नंबर काफ़ी कम हुआ करता था, रिसेंटली इन्होंने काफ़ी जगह पे सर्वर्स इंट्रोड्यूस किए हैं, काफ़ी वर्चुअल सर्वर्स इंट्रोड्यूस करे हैं in countries like Greenland, Bermuda, Nepal. अब इन जगह पे भी NordVPN के सर्वर्स अवेलेबल है। तो now it is at par with Surfshark and ExpressVPN when it comes to servers. India की बात करूँ तो इंडिया में NordVPN का एक वर्चुअल सर्वर है जो कि मुंबई में है। फिजिकल सर्वर ये लोग नहीं रख सकते हैं because of data retention laws in India, कि अगर फिजिकल सर्वर रहेगा तो ये कंपलसरी हो जाता है VPN के लिए कि वो यहाँ पर डेटा को रखे अपने पास। तो एक अच्छा VPN वही है जो इंडिया में फिजिकल सर्वर्स को नहीं रखे बल्कि वर्चुअल सर्वर रहे, तो वहाँ पे जो डेटा रिटेंशन लॉ है उसको रखने की रिक्वायरमेंट नहीं रहेगी। सर्वर्स में यहाँ पर आपको डेडिकेटेड आईपी भी मिल जाएगी, लेकिन आपको इसके लिए एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा। डेडिकेटेड आईपी मीन्स कि ये आईपी सिर्फ आपको असाइन करी जाएगी एंड आप इसका यूज़ कर सकते हो और किसी को नहीं मिलेगी वाली आईपी। डबल VPN है, डबल VPN मीन्स कि यहाँ पे दो कंट्रीज से जाके कनेक्ट होगा, जैसे कि पहले कनाडा जाएगा फिर डेनमार्क से कनेक्ट होगा, पहले फ्रांस जाएगा फिर यूएस से कनेक्ट होगा, तो ज़्यादा यहाँ पर आपको सिक्योरिटी मिलेगी, लेकिन यहाँ पे स्पीड भी उतनी कम हो जाएगी।
Onion over VPN if you are using Tor browser तो इसका आप लोग यूज़ कर सकते हो। Then we have P to P servers, अगर आपको टॉरेंटिंग करनी है तो इन सर्वर्स का आप लोग यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। अराउंड सिक्स थाउजेंड सर्वर्स है जिस पे आप पी टू पी यहाँ पे कर पाओगे। और एक और यहाँ पे सर्वर है जो तब आएगा जब आप लोग इसको स्विच करोगे ओपन VPN पर, टर्न ऑफ एंड रिकनेक्ट, ठीक है। अब now I will go here, तो यहाँ पर आपको एक ऑफस्केटेड सर्वर्स भी मिल जाएंगे। ये रहे हमारे ऑफस्केटेड सर्वर्स। तो जिस कंट्रीज़ में सेंसरशिप होती है वहाँ पर ये ऑफस्केटेड सर्वर्स काम में आएंगे। स्पीड के बारे में बात करूँ तो जो मेरा इंटरनेट कनेक्शन है उसकी स्पीड 240 Mbps download और अपलोड है। इंडिया में जो मुझे स्पीड्स मिली थी वो थी 189 Mbps की डाउनलोड स्पीड और 69 Mbps की अपलोड स्पीड। तो ड्रॉप यहाँ पर एक्चुअल में डाउनलोड पे सिर्फ 21% का था, अपलोड पे लेकिन 71% का था। सेम यहाँ पे यूएस की भी कहानी है, डाउनलोड पे मुझे 155 Mbps मिला है, अपलोड पे 24 Mbps है। तो डाउनलोड पे जो ड्रॉप था वो अराउंड 35% पे था, अपलोड पे जो ड्रॉप था वो 90% था। तो इसकी डाउनलोड स्पीड तो मुझे काफ़ी अच्छी मिल रही है, अपलोड स्पीड यहाँ पे थोड़ी और इम्प्रूव करी जा सकती है। बट फॉर मोस्ट पीपल जिनको यहाँ पे सिर्फ डाउनलोडिंग और स्ट्रीमिंग और browsing ही करना रहता है उनके लिए बढ़िया है। फॉर कंटेंट क्रिएटर्स जिनको यहाँ पे वीडियोस अपलोड कॉन्स्टेंटली करने रहते हैं उनके लिए शायद से यहाँ पे थोड़ा बहुत ड्रॉबैक हो सकता है। सिक्योरिटी के बारे में बात करी जाए तो 256 बिट का एन्क्रिप्शन है। प्रोटोकॉल्स में इनका खुद का नॉर्ड लिनक्स प्रोटोकॉल है जो कि वायर गार्ड पे बेस्ड है, so that is good. Two factor authentication है, कोई डीएनएस लीक्स मुझे नहीं मिले, तो सिक्योरिटी में इसने पूरा अपने आप को यहाँ पे कवर करके रखा है। वहीं पर ही अगर मैं प्राइवेसी के बारे में बात करूँ तो जिनकी नो लॉग पॉलिसी है वो अच्छी है। इन्होंने यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया है कि कोई भी यूज़र आइडेंटिफाइबल डेटा है जैसे कि बैंडविड्थ, आईपी एड्रेस, आप कौन सी वेबसाइट विजिट कर रहे हो, ये सब यहाँ पे NordVPN नहीं स्टोर करता है। हालांकि वो सिर्फ ये इसको यहाँ पे स्टोर करके रखता है कि आप यहाँ पे कितनी देर के लिए कनेक्शन आपने बना के रखा है, ताकि जितने इनके एक्टिव यूज़र सेशन है उसको यहाँ पे ट्रैक कर पाइए। तो ये एक चीज़ है, बाकी सब कुछ तो यहाँ पर अच्छा है। इनकी पूरी पॉलिसी मैंने पढ़ ली है, काफ़ी क्लीन है इनकी। ऑडिट्स भी यहाँ पे रेगुलर होते रहते हैं। लास्ट ऑडिट यहाँ पे 2023 में हुआ था जिसमें ये पाया गया था कि ये कोई भी यहाँ पे यूज़र आइडेंटिफाइबल इंफॉर्मेशन नहीं रखते हैं और जो इनके रैम सर्वर्स हैं वो भी बढ़िया से काम कर रहे हैं। रैम सर्वर्स क्या होते हैं? रैम सर्वर्स मतलब कि कोई भी यहाँ पे इंफॉर्मेशन स्टोर नहीं की जाएगी, वो ऑटोमेटिकली जैसे ही आपका सर्वर रीस्टार्ट होगा वो सारी इंफॉर्मेशन डिलीट हो जाएगी। This is verified by a third party by this audit. ये लास्ट 2023 में हुआ था। I hope ये इसको वापस से कराएं, इट्स 2025 और पिछले एक दो साल में कुछ ऑडिट्स नहीं हुए, इट्स हाई टाइम नाउ. मेरे हिसाब से एक और ऑडिट यहाँ पर बनता है। स्ट्रीमिंग के बारे में बात करूँ तो हॉटस्टार, डिज्नी प्लस, इंडिया में जितने भी स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म्स हैं, जियो सिनेमा हो जाए, सोनी लाइव हो, सोनी लिव हो जाए, सब पे ये वर्क कर रहा था। और यूएस में Netflix, Amazon Prime, Hulu, almost जितने भी मैंने इसको स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म्स पे टेस्ट किया सब में ये इजीली वर्क कर रहा था। स्ट्रीमिंग में तो यहाँ पर आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली और पी टू पी के लिए यूज़ कर रहे हो, टॉरेंटिंग के लिए यूज़ कर रहे हो, तो भी जो इनके पी टू पी वाले सर्वर्स हैं उसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। स्प्लिट टनल की बात करी जाए तो ये विंडोज़ और Android पर अवेलेबल है, लेकिन मैक और आईओएस डिवाइसेस पे स्प्लिट टनल नहीं चलता है। अब अगर gaming परफॉर्मेंस की बात करूँ तो this is where NordVPN excels. मैंने यहाँ पे सिंगापुर सर्वर से कनेक्ट किया और जो मुझे यहाँ पे स्पीड मिली है वो थी अंडर हंड्रेड एम एस।
मैं यहाँ पे एक ऑनलाइन गेम खेल रहा था, मुझे 50 एम एस के अराउंड यहाँ पे पिंग मिल रहा था, which is absolutely fantastic for a VPN। और हमेशा gaming में NordVPN की परफॉर्मेंस मुझे बेस्ट मिली है। अब NordVPN के यहाँ पे कुछ एडिशनल फीचर्स भी आते हैं। जो सबसे पहला इनका फीचर है वो है थ्रेट प्रोटेक्शन प्रो। इसके अंदर सबसे पहले यहाँ पर आपको एड ट्रैकर मिल जाएगा। एड ट्रैकर जैसे ही एक, एक न्यूज़ वेबसाइट है, मैं यहाँ पे इसको विजिट करता हूँ। This is the article that I am going to open. यहाँ पे देखो कोई भी ऐड नहीं है और अच्छी बात यह है कि इसने ऐड को पहले ही फिल्टर कर दिया और जो ब्लैंक स्पेस रहती है जो बीच में आ जाती है एड्स की वजह से, वो इसने ऑटोमेटिकली हटा दी है। और थ्रेट प्रोटेक्शन में आपको और भी दो तीन चीज़ें मिल जाती है कि एंटी मैलवेयर है, एंटी एडवांस ब्राउज़र प्रोटेक्शन है। मतलब इसको एक ऑनलाइन एंटीवायरस की तरह समझ लो कि ऑनलाइन कोई भी आप लोग वेबसाइट या कोई भी एक्टिविटी करोगे तो ये उसमें आपको हेल्प कर देगा। देन आता है यहाँ पे Meshnet. Meshnet से आप लोग रिमोटली फाइल्स को शेयर कर सकते हो। फॉर एग्जांपल मैंने NordVPN दोनों डिवाइसेस में इंस्टॉल्ड है, Android में भी इंस्टॉल्ड है और यहाँ पर भी इंस्टॉल्ड है मेरे विंड मैक में। तो मैं यहाँ पे Android से मैक में इजीली फाइल्स को शेयर कर दूंगा, मैक से Android में इजीली Meshnet के थ्रू सिक्योरली एक सिक्योर VPN कनेक्शन बना देता है दोनों डिवाइसेस में। तो सिक्योरली मैं दोनों डिवाइसेस में यहाँ पे फाइल्स को शेयर कर सकता हूँ वाया Meshnet। एंड यहाँ पे डार्क वेब मॉनिटर है कि आपका ईमेल अगर कहीं पे लीक हो जाता है तो ये आपको इन्फॉर्म कर देगा कि ठीक है नहीं कुछ डेटा लीक हुई है जिसमें आपका ईमेल को पाया गया है। डिवाइसेस की बात करें तो ये लगभग सभी डिवाइसेस पे यहाँ पे अवेलेबल है, सारे मेजर डिवाइसेस पे आपको मिल जाएगा। लिनक्स पे एक प्रॉब्लम है कि सिर्फ यहाँ पे कमांड लाइन मिलता है, यूज़र इंटरफेस नहीं मिलेगा लिनक्स पे, बाकी सारे डिवाइसेस पे इजीली वर्क करता है ये। और मैक्सिमम आप लोग इसको यूज़ कर सकते हो टेन डिवाइसेस में साइमल्टेनियसली। पहले ये सिर्फ लिमिट सिक्स डिवाइसेस तक थी, रिसेंटली इसको अपग्रेड करके टेन पे कर दिया है, जो कि एक अच्छी बात है। कस्टमर सपोर्ट की बात करी जाए तो twenty four by seven customer support है, डॉक्यूमेंटेशन अच्छा अवेलेबल है, लेकिन लाइव चैट सपोर्ट पे कभी कभार यहाँ पे ज़्यादा लंबा वेटिंग टाइम मुझे देखने को मिला था। नाउ इससे पहले मैं प्राइसिंग के बारे में बात करूँ, मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि नीचे जो लिंक दिया है वो एक एफिलिएट लिंक है। Means if you go and purchase through that link I will earn a small percentage as commission without any extra cost to you. मतलब एक विन विन सिचुएशन है, आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा अगर आप लोग नीचे दिए गए लिंक से जाओगे, और मुझे थोड़ी यहाँ पे फाइनेंशियल हेल्प हेल्प मिल जाएगी ताकि मैं इस तरह के वीडियोस आप लोगों के लिए बना पाऊँ। So if you like my content and if you want to support this work, you can use the links in the description section below. Now talking about pricing, जैसे आप लोग मेरे नीचे दिए गए लिंक पे जाओगे go dot Kripesh Advani dot com slash Nord V P N, ये पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको ये वाली डील मिल जाएगी। कूपन कोड यहाँ पे ऑटोमेटिकली अप्लाई हो जाता है, जो मेरा कूपन कोड है वो ऑटोमेटिकली अप्लाई हो जाएगा जैसे आप लोग लिंक पे क्लिक करोगे तो। उसके बाद यहाँ पर इनके तीन प्लान्स हैं। बेसिक प्लान पर आपको सिर्फ VPN मिलेगा जो कि 28 मंथ्स के लिए, जिसकी प्राइसिंग रहेगी डॉलर एट्टी टू की। और जो मैंने आपको ये threat protection pro, anti malware और एड ट्रैकर बताया था, एड ब्लॉकर बताया था, वो सब अगर आपको चाहिए तो उसके लिए डॉलर नाइन्टी थ्री रहेगा। और अगर यहाँ पर आपको और भी चीज़ें चाहिए जैसे कि नॉर्ड लॉकर हो गया, नॉर्ड लॉकर के बाद नॉर्ड पास, ये भी सारी चीज़ें चाहिए आपको तो आपको कंप्लीट प्लान में मिल जाएगी। मेरे हिसाब से अगर आपको सिर्फ VPN चाहिए तो बेसिक प्लान इनका बेस्ट है, और अगर आपको एड ब्लॉकर भी चाहिए तो फिर ये देख लो। NordVPN के प्रोस के बारे में बात करी जाए तो gaming के लिए काफ़ी अच्छा VPN है, स्पीड अच्छी है, स्ट्रीमिंग परफॉर्मेंस अच्छी है, प्राइवेसी सिक्योरिटी अच्छी है, ऑडिट्स हो रहे हैं, रैम सर्वर्स है, देन आपको एड ब्लॉकर भी मिल जाता है and you can use NordVPN on ten devices simultaneously. कुछ कॉन्स के बारे में बात करूँ तो दो मुझे इसके मेजर कॉन्स मिले हैं। पहला ये है कि 2018 में एक बार इसमें एक सर्वर था जो कि कॉम्प्रोमाइज़ हुआ था और इन्होंने इसको डिस्क्लोज़ किया था छः महीने बाद। ये चीज़ यहाँ पे कुछ यूज़र्स को पसंद नहीं आई थी कि आपने इतना टाइम क्यों लिया है। NordVPN ने कहा था कि सिक्योरिटी रीजंस की वजह से उनको ये टाइम लेना पड़ा था, बट उसके बाद से NordVPN ने यहाँ पे काफ़ी सारे स्टेप्स लिए हैं, ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट्स वो रेगुलरली शेयर कर रहे हैं और अपने सर्वर्स और इंफ्रास्ट्रक्चर को काफ़ी स्ट्रॉन्ग भी किया है। तो it's been a long time now और उसके बाद से अभी तक इनकी हिस्ट्री क्लीन रही है। सेकेंड कॉन ये है कि जो इनका यूज़र इंटरफेस है, एज आई टोल्ड, इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है। काफ़ी टाइम से वही इंटरफेस चल रहा है उनका। आई फील कि थोड़ा यहाँ पर इसको इंप्रूव किया जा सकता है, specially on their desktop versions. Now coming on to the bottom line, for 2025 NordVPN is great for gaming. अगर आपको gaming करनी है, NordVPN पिछले पाँच साल में gaming की सबसे अच्छी परफॉर्मेंस NordVPN दे रहा है। ओवरऑल भी ये VPN काफ़ी सही है, स्पीड, सिक्योरिटी, स्ट्रीमिंग और प्राइवेसी सब यहाँ पर आपको अच्छा खासा मिल जाता है। For overall general user NordVPN is fantastic. लेकिन अगर आपका बजट कम है तो फिर सर्फशार्क की तरफ देख सकते हो, and if you want specific use cases in countries like China तो फिर शायद से वहाँ पर एक्सप्रेस VPN एक बेटर ऑप्शन बन जाएगा। एक ऑलराउंड VPN चाहिए तो NordVPN is a great option. I will rate it 4.5 out of 5. It's a good overall package in my opinion. So अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो you can support me by using the links in the description section below. And VPN के बारे में अगर और जानना हो तो एक सेपरेट वीडियो बना है बेस्ट VPN के ऊपर, वो जाके देख लो, वहाँ पर हमने बहुत सारे कंपैरिजन्स किए हैं। So that is it from my side. I will see you guys in the next one. Good bye.